चर्चित हिमांशु हत्याकांड में पंचम अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश दीपांकर पांडे की अदालत ने गुरुवार को उन्नीस अभियुक्तों को उम्र कैद की सजा सुनाई। क्रिकेटर हिमांशु की निर्मम तरीके से हत्या के दो साल बाद आए फैसले और आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाए जाने के बाद हिमांशु के परिजन खुश नहीं हैं।
हम चाहते हैं फांसी का सज़ा,
किसको सब
उम्र कैद होना चाहिए सात गो को।
सजा से संतुष्ट नहीं है।
नहीं है हमको संतोष।
इसके लिए आगे और जाना चाहेंगे कहीं।
हाँ, हम आगे चाहते हैं कि उन लोग को एकदम फांसी सज़ा होना चाहिए, तब तो हमको संतुष्ट होगा।
दरअसल हिमांशु यादव गांव की अपनी ही जाति की लड़की सोनी से शादी किया था, जिससे कि लड़की के परिजन नाराज थे। ससुराल वालों के भय से हिमांशु यादव गांव छोड़ दिया था। कुछ माह घर से बाहर रहने के बाद हिमांशु यादव पत्नी सोनी के साथ अपने गांव कजरेली गौरा चौकी वापस आया। पाँच जून दो हज़ार सत्रह को हिमांशु के ससुराल वालों ने हिमांशु के घर पर हमला कर दिया। तकरीबन पच्चीस की संख्या में हिमांशु के घर पहुंचे लोगों ने हिमांशु को पीटते हुए घर से बाहर रोड पर ले जाकर तेज धारदार सरिया हिमांशु के पीठ में घोंप दिया और आधा दर्जन से अधिक गोली से हिमांशु का शरीर छलनी कर दिया और हिमांशु की पत्नी सोनी कुमारी को अपने साथ लेकर चला गया। घटना के बाद परिजनों ने हिमांशु को अस्पताल में भर्ती कराया, जहां क्रिकेटर हिमांशु यादव की मौत हो गई। क्रिकेटर हिमांशु यादव की मां जैलस देवी ने नजदीकी थाने में इक्कीस आरोपितों के खिलाफ एफ I R दर्ज कराया था। घटना के दो साल बाद गुरुवार को फैसला आया, जिसमें उन्नीस आरोपितों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई, लेकिन हिमांशु की पत्नी सोनी कुमारी का अब तक कोई सुराग नहीं मिला है। क्रिकेटर हिमांशु यादव की मां ने बहू सोनी कुमारी के परिजनों पर अपहरण का आरोप लगाते हुए सोनी की मां आशा देवी समेत आठ महिला और दो पुरुष के खिलाफ एफ I R दर्ज कराया था। क्रिकेटर हिमांशु के हत्या के बाद परिजनों में इस कदर भय समाया है कि पुलिस सुरक्षा के बाद भी हिमांशु हत्याकांड के अंतिम फैसले के दिन भी हिमांशु के परिजन कोर्ट नहीं पहुंचे। हालांकि क्रिकेटर हिमांशु यादव की मां जैलस देवी को अब भी अपनी बहू सोनी कुमारी के वापस घर आने का इंतजार है। SILK TV से विकास सिंह की रिपोर्ट।